स्वागत है आपके अपने चैनल k2fantasysports में Super League T20 Karachi Kings versus Lahore Qalandars, date 19 फरवरी 2023, टाइम शाम के साढ़े सात बजे। मैच नंबर आठ, मैच वेन्यू की बात करें तो नेशनल स्टेडियम कराची पाकिस्तान में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, यह संतुलित पिच है। इस पिच पर कुल चौदह मैच खेले गए हैं, जिसमें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने नौ मैच जीते हैं और पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने पाँच मैच जीते हैं। इस पिच पर औसत स्कोर एक सौ नवासी है। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करना सही फैसला होगा। वेदर रिपोर्ट की बात करें, कराची में मौसम पाकिस्तान धुंध है। मैच के दिन तापमान उनतीस परसेंट आर्द्रता और सात दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा हवा की गति के साथ लगभग बत्तीस डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। वहीं विजिबिलिटी पाँच किलोमीटर है। खेल के दौरान बारिश की कोई संभावना नहीं है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। अगर आपको video अच्छा लगे तो video को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेशनल स्टेडियम स्कोर रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल मैच चौदह खेला गया है। बैटिंग फर्स्ट वाले नौ मैच जीते हैं, बॉलिंग फर्स्ट वाले पाँच मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर एक सौ नवासी है, सेकेंड इनिंग एवरेज स्कोर एक सौ अड़तालीस है। हाईएस्ट टोटल दो सौ इक्कीस है, तीन विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट टोटल साठ है, दस विकेट के नुकसान पर। हाईएस्ट चेस्ट बाय दो सौ आठ, तीन विकेट के नुकसान पर, जबकि लोएस्ट डिफेंडेड है एक सौ छियासठ, चार विकेट के नुकसान पर। Karachi Kings cricket team injury की बात करें तो इसका अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Lahore Qalandars cricket team injury की बात करें तो इसका भी अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Karachi Kings versus Lahore Qalandars dream11 prediction की बात करें तो कराची किंग्स हाल के मैचों में अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, वे मैच जीतने के प्रबल दावेदार है। Karachi Kings versus Lahore Qalandars head to head की बात करें तो कराची किंग्स नौ मैच जीते हैं, जबकि लाहौर कलंदर्स छः मैच जीते हैं। कराची किंग्स टीम की बात करें तो पहले चार लॉस और आखिरी में एक वन। शर्जील खान पाँच बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, छब्बीस बॉल पर चौंतीस रन की पारी खेले, एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, बारह बॉल पर बारह रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में सात बॉल पर पाँच रन की पारी खेले थे। जेम्स विंस की बात करें तो चौदह बॉल पर बाईस रन की पारी खेले, तीन बॉल पर चार रन की पारी खेले, फिर चौदह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले, छप्पन बॉल पर तिरासी रन की पारी खेले और आखिरी मैच में बीस बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले थे। हैदर अली की बात करें तो चार बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, पैंतालीस बॉल पर उनसठ रन की पारी खेले, दस बॉल पर बारह रन की पारी खेले, छः बॉल पर तीन रन की पारी खेले और आखिरी मैच में सोलह बॉल पर छः रन की पारी खेले थे। शोएब मलिक की बात करें तो पहला मैच में उनचास बॉल पर इकहत्तर रन नोट आउट की पारी खेले, अगला मैच में दस बॉल पर अट्ठारह रन की पारी खेले, चौंतीस बॉल पर बावन रन की पारी खेले, चौबीस बॉल पर इकतालीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में पाँच बॉल पर सात रन की पारी खेले थे। मैथ्यू वेड की बात करें तो यह विकेट कीपर है जो उन्नीस बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले, अट्ठारह बॉल पर अट्ठारह रन की पारी खेले, पंद्रह बॉल पर तेईस रन की पारी खेले, अट्ठारह बॉल पर उन्नीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में अट्ठारह बॉल पर चालीस रन की पारी खेले थे।
इमाद वसीम की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है जो तीन बॉल पर पाँच रन की पारी खेले, एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, सैंतालीस बॉल पर अस्सी रन नॉट आउट की पारी खेले थे और अगला दो मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। पहला मैच में यह तीन विकेट निकाले, अगला मैच में यह एक विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे, फिर दो विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। इरफान खान की बात करें तो छब्बीस बॉल पर सैंतीस रन नॉट आउट की पारी खेले, ग्यारह बॉल पर उन्नीस रन की पारी खेले, तीन बॉल पर तीन रन की पारी खेले, इक्यावन बॉल पर बत्तीस रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में अट्ठारह बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले थे। आमिर यामिन की बात करें तो पहला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, अगला मैच में इकतीस बॉल पर चौंतीस रन की पारी खेले, पाँच बॉल पर एक रन की पारी खेले, उन्नीस बॉल पर इकतीस रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में सात बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह तीन विकेट निकाले, अगला मैच में एक विकेट निकाले, फिर दो विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में यह तीन विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। एंड्रू टाई की बात करें तो लगातार दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे और आखिरी तीन मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। मोहम्मद आमिर की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे, फिर एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। इमरान ताहिर की बात करें तो पहला मैच में विकेट लेस रहे, अगला मैच में एक विकेट निकाले, फिर दो विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। बेंच प्लेयर की बात करें तो कसीम अकरम है, तैयाब ताहिर है, मोहम्मद अखलक है विकेट कीपर, एडम रोसिंगस्टन है विकेट कीपर, वैन कटिंग है, मोहम्मद उमर है, फजल अकरम है, मोहम्मद मुसा खान है, मीर हमजा है, तबरेज शमसी है, जेम्स फुलर है। लाहौर कलंदर्स टीम की बात करें तो पहले ट्रिपल वन और आखिरी में डबल लॉस। फ़खर जमान बयालीस बॉल पर छियासठ रन की पारी खेले, 122 बॉल पर 101 रन की पारी खेले, सात बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, चौहत्तर बॉल पर छप्पन रन की पारी खेले और आखिरी मैच में पंद्रह बॉल पर सात रन की पारी खेले थे। मिर्जा ताहिर बेग की बात करें तो 26 बॉल पर बत्तीस रन की पारी खेले, चौदह बॉल पर तीन रन की पारी खेले, नवासी बॉल पर साठ रन की पारी खेले, चौदह बॉल पर सत्रह रन की पारी खेले और आखिरी मैच में तैंतीस बॉल पर सैंतालीस रन की पारी खेले थे। शाई होप की बात करें तो सत्रह बॉल पर उन्नीस रन की पारी खेले, तेरह बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले, नौ बॉल पर नौ रन की पारी खेले, चौबीस बॉल पर सैंतीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में पचपन बॉल पर इक्यानवे रन की पारी खेले थे। कमरान गुलाम की बात करें तो पहला मैच में छः बॉल पर पाँच रन, सॉरी छः बॉल पर तीन रन की पारी खेले, अगला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, बिरानवे बॉल पर 118 रन की पारी खेले, 103 बॉल पर बिरानवे रन की पारी खेले और आखिरी मैच में सात बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे। सिकंदर राजा की बात करें तो चौदह बॉल पर उन्नीस रन नॉट आउट की पारी खेले, चौंतीस बॉल पर अड़तीस रन की पारी खेले, छत्तीस बॉल पर छप्पन रन की पारी खेले, बत्तीस बॉल पर इकतालीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में पाँच बॉल पर दो रन की पारी खेले थे।
यह लगातार दो मैच में विकेट लेस रहे थे, अगला मैच में एक विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। हुसैन तलत की बात करें तो 12 बॉल पर 20 रन की पारी खेले, 8 बॉल पर 13 रन की पारी खेले, 21 बॉल पर 31 रन की पारी खेले, 23 बॉल पर 38 रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में 12 बॉल पर 21 रन की पारी खेले थे। यह लगातार चार मैच में एक एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। डेविड विच की बात करें तो पहला मैच में चार बॉल पर पाँच रन की पारी खेले, अगला मैच में दस बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले, दो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, अगला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे और आखिरी मैच में तेरह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहे, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले, फिर पांच विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। लियाम डेवसन की बात करें तो लगातार दो मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। अगला मैच में सात बॉल पर तीन रन की पारी खेले, नौ बॉल पर सोलह रन की पारी खेले, तेरह बॉल पर अट्ठारह रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहे, अगला मैच में बॉलिंग नहीं किए थे, फिर विकेट लेस रहे, फिर एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे। शाहीन अफरीदी की बात करती है टीम का कैप्टन है जो लगातार दो मैच में एक एक विकेट निकाले, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर चार विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह तीन विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। हरीश राव की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे, फिर एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। जमन खान की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले, अगला मैच में विकेट लेस रहे थे और आखिरी तीन मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। बेंच प्लेयर की बात करें तो हरी ब्रूक है, अब्दुल्ला शफीक है, सवेज इरफान है, Jordan Cox wicket keeper, Sean Daviswell है, कुशल मेंडिस है, सैम बिलिंग्स है wicket keeper, Ahmed Daniel है, दिलवर हुसैन है, रशीद खान है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। आई होप आपको video अच्छा लगा होगा तो video को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप तक नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। प्लेयर की बात करें तो विकेट कीपर से मैथ्यू वेड को रखें, बैट्समैन से फखर जमान को रखें, जेम्स विंस को रखें और शोएब मलिक को रखें। ऑलराउंडर से इमाद वसीम को रखें, डेविड विच को रखें, हुसैन तलत को रखें और आमिर यामीन को रखें। बॉलिंग से शाहीन अफरीदी को रखें, हरीश राव को रखें और मोहम्मद आमिर को रखें। कैप्टन की बात करें तो कैप्टन इमाद वसीम है और वाइस कैप्टन शोएब मलिक है। टीम प्रीव्यू की बात करें तो कैप्टन इमाद वसीम है और वाइस कैप्टन शोएब मलिक है। यह फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फाइनल टीम आफ्टर टॉस के बाद दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।